हाय दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे इस शानदार लेक्चर में। Welcome to my channel. दोस्तों, आज का टॉपिक है हमारा लघुत्तम समापवर्त और महत्तम समापवर्तक, मतलब LCM और HCF. LCM और HCF, जिसको हम हिंदी में बोलते हैं लघुत्तम समापवर्तक, मतलब लीस्ट कॉमन मल्टीपल, और ये HCF होता है हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। तो आज हम पढ़ेंगे लघुत्तम समापवर्तक और महत्तम समापवर्तक। तो पहले हम देखते हैं लघुत्तम समापवर्तक क्या होता है। LCM दो या दो से अधिक संख्याओं का लघुत्तम समापवर्तक वह न्यूनतम संख्या होती है जो उन संख्याओं से पूर्णतः विभाजित हो जाती है। जैसे छः और आठ का लघुत्तम समापवर्तक चौबीस होगा, क्योंकि यह छः और आठ से एक साथ पूर्णतः विभाजित होने वाली संख्याओं में न्यूनतम है। और इससे बड़ी, इससे भी छोटी संख्या, जैसे चौबीस से छोटी ऐसी कोई भी संख्या नहीं है जो छः और आठ से दोनों से विभाजित हो जाए। इसलिए चौबीस, छः और आठ का लघुत्तम समापवर्तक क्या होगा, चौबीस होगा। अब दोस्तों देखते हैं इसको कि निकालते कैसे हैं लघुत्तम समापवर्तक। तो दोस्तों ये दिया हुआ है, जैसे एक उदाहरण है जिसको मैंने ऐसे ही लिखा लिख दिया है, छत्तीस, अड़तालीस, साठ और अस्सी का लघुत्तम समापवर्तक क्या होगा यह देखना है। तो इसमें दिया हुआ है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, छत्तीस, अड़तालीस, साठ और अस्सी, ये इनको कैंसिल करना है, दो से कैंसिल हुआ तो इस टाइप से लगा हुआ है। तो यहाँ पे जो हम आ, ये आते हैं दो, दो दूनी चार, दो, दो चार, चार दूनी आठ, आठ सोलह, सोलह दूनी सोलह तीन अड़तालीस और अड़तालीस, यहाँ पे एक तीन और है तो पाँच और तीन इनका गुणा कर लेंगे। अड़तालीस दिया एक सौ कितना एक सौ चवालीस, एक सौ चवालीस पंचे सात सौ बीस, तो समथिंग ऐसा हो जाएगा। तो इसको हम ऐसे निकाल लेते हैं। तो छत्तीस, अड़तालीस, साठ, अस्सी का लघुत्तम समापवर्तक कितना हो जाएगा, सात सौ बीस हो जाएगा। फिर इसमें देखते हैं जैसे महत्तम समापवर्तक highest common factor H C F. तो HCF निकालने के लिए जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि दो या दो से अधिक संख्याओं का महत्तम समापवर्तक वह अधिकतम संख्या होती है जो उन संख्याओं को पूर्णतः विभाजित कर दे। जैसे चौबीस और छत्तीस को पूर्णतः विभाजित करने वाली संख्याओं में अधिकतम संख्या बारह है, अतः इन संख्याओं का महत्तम समापवर्तक क्या होगा, बारह होगा। जैसे चौबीस और छत्तीस तो ऐसी कौन सी बड़ी से बड़ी संख्या है जो दोनों को एक साथ विभाजित कर दे, तो वह संख्या बारह है। इससे बड़ी जो भी संख्या होगी वह चौबीस और छत्तीस को एक साथ विभाजित नहीं कर पाती है। तो इसके अलावा दोस्तों इसके फैक्टर हैं। फैक्टर करने के लिए कैसे करते हैं गुणनखंड कैसे करते हैं, तो किसी संख्या का गुणनखंड में वे दो संख्याएं होती हैं जो संख्या को पूर्णतः विभाजित कर देती है। यह छत्तीस का गुणनखंड कौन सा होता है? तो दोस्तों जो गुणनखंड होते हैं वो एक और स्वयं से तो होती ही है। पहला एक हो गया एक और एक हो गया पहला स्वयं। तो उस उनके अलावा जो होती हैं दो तीन चार छः नौ बारह अठारह, इनसे सबका ये क्या है, छत्तीस का गुणनखंड है। पैंतालीस के गुणनखंड जैसे हो जाएंगे एक तीन पाँच नौ पंद्रह पैंतालीस। साठ का गुणनखंड हो जाएगा एक दो तीन चार पाँच छः दस बारह पंद्रह बीस तीस और साठ। तो इस तरीके से इनके गुणनखंड कर लेते हैं। दोस्तों हमने LCM और HCF निकालना तो सीख लिया। अब इसके बाद आते हैं जो भिन्नों का लघुत्तम समापवर्तक होता है वो कैसे निकालते हैं। मतलब कोई भी भिन्न के रूप में लिखा हुआ है, जैसे x बटा वाई के रूप में लिखा हुआ है, तो उनको हम मतलब x अपॉन वाई लिखा हुआ है, इनका लघुत्तम समापवर्तक या कैसे निकालेंगे, लघुत्तम समापवर्तक कैसे निकालेंगे और महत्तम समापवर्तक कैसे निकालेंगे, दोनों देख देखेंगे हम थोड़ा सा। तो भिन्नों का लघुत्तम समापवर्तक का जो निकालना हो, एक ट्रिक है इसके लिए। जिसका लघुत्तम समापवर्तक निकालना है उसको अंश में रखते हैं, मतलब अंशों का लघुत्तम समापवर्तक और हरों का महत्तम समापवर्तक, इनको आप रख दीजिए, आंसर आ जाएगा। जैसे उदाहरण में लिखा हुआ है इसको आप सॉल्व कर सकते हैं, जैसा कि मैंने किया हुआ है। चार छः आठ का लघुत्तम समापवर्तक, इसमें पूछा कि चार बटे पाँच, छः बटे पच्चीस तथा आठ, आठ बटे पंद्रह का लघुत्तम समापवर्तक क्या होगा। जिसमें से जैसा कि इसमें फॉर्मूले में कि अंशों का लघुत्तम समापवर्तक, अंश कौन कौन से हैं, चार छः आठ है, तो इनका लघुत्तम समापवर्तक कितना होता है, चार छः आठ का चौबीस होगा, और पाँच पंद्रह और पच्चीस का महत्तम समापवर्तक, इनका महत्तम समापवर्तक का ऐसी कौन सी बड़ी सी बड़ी संख्या है जो पंद्रह पच्चीस और पाँच को एक साथ काटे, तो ऐसी संख्या पाँच है, तो इनका हमने लघुत्तम समापवर्तक निकाल, महत्तम निकाल। और दोस्तों ये हो गया भिन्नों का लघुत्तम समापवर्तक निकालना। अब क्वेश्चन आता है कि भिन्नों का लघुत्तम महत्तम समापवर्तक कैसे निकालते हैं। तो महत्तम समापवर्तक निकालने के लिए इसको हमें उल्टा कर देना, मतलब अंशों का महत्तम समापवर्तक और हरों का लघुत्तम समापवर्तक, उससे हमारा निकाला गया क्या, भिन्नों का HCF मतलब महत्तम समापवर्तक। इसके अलावा एक ट्रिक और है दोस्तों, यदि x और y दो संख्याएं इस तरह हों कि उसका लघुत्तम समापवर्तक m तथा महत्तम समापवर्तक n हो, तो उनका मतलब कहने का मतलब होता है कि पहली संख्या कुछ दी है और दूसरी संख्या दी है और उनका लघुत्तम और महत्तम समापवर्तक दिया हुआ, तो उनमें से ये है कि चार चीज़ें हैं, एक तो पहली संख्या, एक दूसरी संख्या, एक लघुत्तम समापवर्तक और महत्तम समापवर्तक। इनमें से आपको एग्जाम में तीन चीज़ें दी होंगी। अब उसमें से पहली संख्या हो सकता है दी हो या दूसरी संख्या दी हो, लघुत्तम दिया हो, महत्तम पूछ ले, लघुत्तम भी पूछ सकता है, पहली संख्या पूछ सकता है, दूसरी संख्या दिया होगा कि दूसरी संख्या तीन है और लघुत्तम समापवर्तक दस है, महत्तम समापवर्तक बीस है, तो पहली संख्या क्या होगी। तो इस तरीके से कोई कुछ भी पूछ सकता है, ये आपको फार्मूला है, इसको आप याद रखिए कि पहली संख्या इंटू दूसरी संख्या बराबर H C F and L C F. इसके आप ऐसे याद रख सकते हैं कि पहली संख्या को मान लीजिए ए, दूसरी संख्या को मान लीजिए बी, और लघुत्तम को LCM और HCF महत्तम समापवर्तक को। तो ऐसे याद रख सकते हैं, पहली संख्या इंटू दूसरी संख्या बराबर लघुत्तम समापवर्तक और महत्तम समापवर्तक। चलिए दोस्तों देखते हैं अगला ट्रिक। इसमें दिया हुआ है जब दो संख्याओं के बीच का अनुपात, जब दो संख्याओं के बीच का अनुपात ए अनुपात बी हो एवं उनका महत्तम समापवर्तक एक्स हो तो उनका लघुत्तम कैसे निकालेंगे। लघुत्तम समापवर्तक जो भी इसमें दिया हुआ अनुपात ए, बी और एक्स तीनों को कर देना है क्या, आपस में गुणा। मतलब महत्तम समापवर्तक एक्स दिया है तो लघुत्तम निकालने के लिए x into A into B, मतलब सिंपल जितनी भी संख्याएं दिए हैं आपको LCM निकालने के लिए उनका तीनों का आपस में कर देना है गुणा, इससे निकल आएगा आपका LCM. दूसरा ट्रिक है दोस्तों, इसमें देखते हैं कि सबसे छोटी संख्या, इसको थोड़ा सा देखना थोड़ा सा टफ है, कि सबसे छोटी संख्या जिसमें एक्स वाई जेड, यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन आपके बनते हैं, हर एक एग्जाम में एक क्वेश्चन आता ही आता है, इसको आप अच्छे से रिवीजन कर लें। तो इसको सबसे पहले देखते हैं, सबसे छोटी संख्या ज्ञात करना है आपको जिसमें एक्स वाई जेड से भाग देने पर शेषफल के प्राप्त होता है हमेशा। वह छोटी से छोटी संख्या कौन सी है जिसमें एक्स वाई जेड से भाग देने पर शेषफल के प्राप्त होता है, तो वह संख्या क्या होगी, ऐसा पूछता है। तो वह सबसे छोटी संख्या क्या होगी, एक्स वाई जेड। जो एक्स वाई जेड आपका दिया है, इनका सबसे पहले क्या निकालना है, LCM. इनका LCM निकालने के बाद जो भी आपका शेषफल होता है के, उसको उसमें जोड़ देना है, इससे आ जाएगा आपका आंसर। दोस्तों कैसा लगा ये लेक्चर मेरा, ये आप अगर जो आप मेरे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और वीडियो को लाइक कर दें, कमेंट्स करके बताइए आपको कैसा लगा। अगर जो आप कोई और वीडियो चाहते हैं मेरे चैनल में तो आप ज़रूर मुझे बताइए कि आपको कौन-कौन सी वीडियो चाहिए, कौन सा लेक्चर चाहिए, कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइए जिससे मैं आपको प्रोवाइड करवा पाऊँ। तब तक के लिए नमस्कार।